नमस्ते दोस्तों सेवन सेंस के इस यूटूब चैनल में मैं विकाज बोपी नुआर आप सभी ट्रेडर्स लोगों का तह दिल से स्वागत करता हूँ आज के इस वीडियो में हम दे गेम ओफ मनी सेरीज के पार्ट 33 को देखने जा रहे हैं जिसमें हम समझेंगे एक बुलिश हरामी पैटन को और इस दर्मयान हमें टार्गेट क्या रखना है इंट्री कहां पे लिनिय और स्टॉप लॉस की तरह रखना है दोस्तों ताकि वो हिट ना हो इसन चीजों को यहाँ पे समझने वाले हैं तो चलिए आईए आज करी शांदार सेशन को स्टार्ट कर देते हैं सेवन सेंस यूटूब चैनल के साथ में तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि बड़ी देर से एक बियरिश ट्रेन मार्केट में चल रहा है मार्केट गिर रहा है दोस्तों तभी उस दर्मयान यहाँ पे एक बड़ा सा रेल कैंडल बन चुका है जो एक मदर कैंडल कहलाएगा दोस्तों यह देखिए यहाँ पे ओपन हुआ थोड़ा सा हाई गया फिर नीचे आया एक लो दिया और थोड़ा उपर आके क्लोज हो गया लंबा सा एक मदर कैंडल रेल कलर का फॉर्म हो चुका है बेरिश कैंडल और उसके तुरंत बाद एक छोटा सा बेबी कैंडल बना है जो है ग्रीन कलर का ठीक है अब यह बेबी कैंडल जो है ग्रीन कलर का यह कहाँ पे ओपन हुआ यहाँ ओपन हुआ थोड़ा नीचे जाक अब इसमें कंडिशन क्या होती है दोस्तों जो मदर केंडल होती है वो बेबी केंडल से चार गुना बड़ी होनी चाहिए यह अगर यक्स है तो इसका साइज जो है 4 यक्स होना चाहिए मदर केंडल का ठीक है तो मदर केंडल चार गुना बड़ी होगी इस बेबी केंडल से त जो एक गर्बधरन करी हुई है तो यहां पर आप देख सकते हो यह मदर का किरदार निबा रहे हुई बड़ी सी कैंडल है और उसके पेट में छोटा सा बच्चा है जो इस से चार गुनाज चोटा है दोस्तो मदर कैंडल 4 गुनाज बड़ी होगी बेबी कैंडल 4 गुनाज च समझेंगे कि हमें कहां पे इस पैटन के साथ में टार्गेट रखना है इंट्री लेनी है और स्टाप लास कितना रखना है दोस्तो चलिए आगे देखते हैं और उससे पहले मैं आपको एक चीज बता दू हमारा ये जो सेवन सेंस चैनल है इसका जो प्रीमियम लाइफ टाइम टेलेग्राम मेंबर्शिप है दोस्तो इसे आप लोगों ने आज ही जोईन करना है इसके लिए मात्र आप तो भुगदान करना होगा वन टाइम कंट्रिबूशन करना होगा दोस्तो थी थाउजन रुपीज का और ये आफ़र आपको 31 जुलाई 2023 तक है दोस्तो और इसके ब होगे और यकीन मानिए यहाँ पे एक बार आप जॉइन होगे मैने दो मैने में आप ट्रेडिंग करना स्टार्ट करोगे दोस्तो विद्ध प्रॉफिट ठीक है तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगा इसमें इसमें सारे वीडियो की PDF मिलेगी recorded digital platform पे आपको वीडियो मिलेंग वो आपको help करेंगे ट्रेडिंग को समझाने में ट्रेडिंग के app को DMAT account को किस तरह handle करना है कैसे ट्रेडिंग करना है कहाँ पे entry लेना है कहाँ पे stop loss लेना है और कैसे profit होता यह सारी चीज़े आपको chart के साथ यहाँ पे समझाई जाएगी और इन recorded videos का course complete होने के बाद में आ आप खुद बखुद बता दोगे कि market चड़ेगा तो कितने point से चड़ेगा और उतरेगा तो कितने point से उतरेगा इससे क्या होगा कि आप सही profit अपना book कर पाऊगे दोस्तों बिना loss किये ठीक है तो जरूर इस premium telegram membership को join करिए और हाँ दोस्तों आपका DMAT account trading account नहीं खुला है तो आप लोगों से विनती है कि आप इस telegram membership को join कर रहे हो तो आपको zero-da के साथ अपना account बनाना होगा जिसका link मैं नीचे description box में दे रहा हूँ ताकि कैसा होगा हमारा zero-da account है आपका भी zero-da होगा तो कुछ भी आधा अधुरा नहीं होगा दोस्तों आप जो भी सीखेंगे प 80-87-33-9-648 ठीक है एक बार दोरा देता हूँ 80-87-33-9-648 पर हमारे logo में भी ये number add किया हुआ दोस्तों logo इस तरीके से दिख रहा होगा तब यह आप सही channel पे होगे वरना किसी fraud में फस जाओगे दोस्तों हमारे mobile number को नोट कर लीजीगा ठीक है तो आप सही platform में रहोगे और आपको यहाँ पे इस 3000 के against में बहुत कुछ मिलने वाला है दोस्तों बहुत कुछ आप यकीन नहीं मारोगे आप सही trading करना start कर दोगे दोस्तों सिर्फ दो मेने में ठीक है तो चलिए आगे देखते हैं कि इस bullish हरामी pattern के साथ में हमें target entry और stop loss कहां पे रखना है देखिए यह यहाँ पे एक long जो है downtrend आपको दिखाई देगा जो उपर जाके यहाँ पे rejection दिया फिर नीचे आया फिर उपर गया यहाँ पे rejection दिया फिर नीचे आके इसने क्या बनाया तो देखते हैं कि एक बड़ा सा red candle यहाँ पे बना चुका है और उसके बाद तुरंत एक छोटा सा green color का candle बन चुका है दोस्तों जिसका upper shadow lower shadow भी इतना छोटा है इसका पूरा size अगर X होगा तो इसका जो mother candle है red वाला उसका size इससे 4 गुना बड़ा होना चाहिए ठीका इसका shadow भी उपर नहीं जाना चाहिए शाडो को include करके इना shadow अंदर ही होना चाहिए इसके open close के इसका open close इस candle है वो baby का किरदार निवा रहेगा जैसे कि यह harami जैसे word बोला हमने यह pregnant woman की तरह दिखेगा दोस्तों है ना harami एक Japanese word है तो यहां से यह bull है इसके पेट में बुल बच्चा है तो market भी bullish जाएगा और यह कहां तक आपको इसमें target रखना है तो जहां पे हमारा resistance zone है आप यहां पे आपको resistance मिला हुआ यह point आपको बताएंगे कि target यही पे रखो वही है यहां पे rejection candle भी आपको मिलेगा तो यहां पे आपने square off कर लेना है आपने जो भी यहां पे buy किया था ना entry यहां पे कर लेना है आपको इसको जैसे ही यह cross कर देता है third candle तो यहां पे आप entry बनाएंग buy के साथ में और यहां जाके सब कुछ sell करके अपना position square off करेंगे ठीक है और stop loss कहा रखेंगे इसका जो lower shadow का low है वहां पे आप stop loss लगाएंगे दोस्तों आपको entry मिल गई target मिल गया और stop loss भी मिल गया अब यह इसके नीचे क्यों नहीं जाता है क्योंकि यहां पे क्या होता है जो भी company आपने select की है जो भी यहां पे underlying आपने select किया है उसका यह lowest price का इशारा करता है यह lowest price है इसके नीचे नहीं जाएगा यह oversold area हो जाएगा यहां पे बहुत sellers थे लेकिन इस जगा पे आने के बाद में sellers अपनी position को square off कर लेता है और वो convert हो जाता है buyers में वो यहां पे buy क करना पसंद करता है दोस्तों और sellers buyers में बन जाते है और buyers की संख्या यहां पे बढ़ जाती है और यहां से तुरंत buying करना शुरू हो जाता है shares का और इसके लिए यह market नीचे नहीं ऊपर जाना पसंद करता है तो आप भी बहती गंगा में हाथ धो लीजिए यहां पे आपने buyers बनना है ना की sellers बनना है ने क्या ने तो net 무ERT लो गते हैं market तो बहुत देर से गिर रहा है गिरते ही रह रहा है तो यहां से भी आगे गिए गिरेगा लेकिन यहां पे और sold area है यहाँ पे कोई नहीं sale करेगा आप क्यों sale करोगे आप sale करोगे तो बरबाद हो जाओगे क्योंकि market तो उपर जा रहा है तो आपने भी यहाँ पे buyers बनना है ना की sellers बनना है दोस्तों ठीक है long position करिए buy और यहाँ पे जाके sale करना है ठीक है अब यही जो pattern से वो अलग-अलग तरीके से chart पे कैसे दिखेंगे यह भी देख लो किस तरीके से आपको अलग-अलग तरीके से यह chart pattern यहाँ पे दिख सकते chart पे यह देखो यह जो बड़ा है चार गुना बड़ी है उसकी mother जो है red candle, bearish candle जो है चार गुना बड़ी होती है उसके baby से baby का side जो है वो x होगा तो उसकी maa का side चार गुना जादा होगा 4 x होगा और इसका upper shadow lower shadow इसके बाहर नहीं जाना चाहिए दोस्तों यह पूरा-पूरा इसके अंदर रहना चाहिए इसका यह condition है तो यह वाला जो green है यहाँ पे भी रह सकता है middle में रह सकता है उपर में रह सकता है उपर नीचे हो सकता है तो इस candle को आपने भापना बहुत जरूर यह चार्ट पे यह बनेगा और आप उसे भाप नहीं पाओगे तो क्या मतलब हो जाएगा सीखे न तो यह इसको यह candle stick pattern बनेगा तो हमारे दिमाग में भी एक candle जलनी चाहिए कि भया देखो यह बन गया है bullish हरामी pattern तो यहाँ में entry करना है नीचे oversold area है यहाँ पे buy करो buyers look बढ़ रहे हैं तो आप भी बैती गंगा में हाथ दोलो target रखो और profit को book कर लो दोस्तो ठीक है तो इस वीडियो को आपने पूरी तरीके से समझाओगा जो कुछ मैं समझाना चाहता था वो चीज आपके पल्ले आपड़ चुकी होगी दोस्तो और अगर ऐसा हुआ है तो इस वीडियो को like करना share करना और comment box में comment जरूर करना दिल से दर्खास थे गुजारिश थे कि आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और उसके बाद आने वाले बेल आइकन को जरूर क्लिक करिएगा दोस्तो इस बेल आइकन को में तब तक के लिए थैंक यूँ